What precautions are need to avoid accident in manual handling, यानी क्या मैनुअल हैंडलिंग में दुर्घटना से बचने के लिए क्या सावधानियां और क्या प्रिवेंटिव मेजर्स अपन ले सकते हैं, इन मेन पॉइंट्स और इस वीडियो के माध्यम से आज अपन जानेंगे। तो जानते हैं साथियों किस तरीके से मैनुअल एक्टिविटी, मैनुअल लिफ्टिंग और liftingactivity के दौरान, अ, किस तरीके से एक्सीडेंट, इंसिडेंट और एनी काइंड्स ऑफ इंजरी से बचने के लिए इन पॉइंट्स का फॉलोअप लेकर अपन एक वर्किंग साइट को और अपने जो कर्मचारी है उनको सुरक्षित रख सकते हैं। तो जानते हैं साथियों सबसे पहला पॉइंट आ गया है, फर्स्ट पॉइंट है stand a safe distance from the load, यानी क्या बाहर लोड से सुरक्षित दूरी बनाकर ही अपने को रखनी चाहिए। मान लीजिए कि जो क्रेन ऑपरेटर है उसको साइन एस देने पर भी, या मान लीजिए जो एक सुरक्षित दूरी बनाकर ही उस लोड से अपने को रखनी है साइड पर। सेकंड पॉइंट है sharp edge and burns lifting tools are removed before lifting a materials, यानी किसी सामग्री, मटेरियल ऑब्जेक्ट्स या आर्टिकल्स को उठाने से पहले काम आने वाले लिफ्टिंग टूल्स जैसे डिसेकल्स हो गया और बेल्ट की अच्छे से जांच कर लेनी चाहिए। अगर कहीं से वियर टीयर या धागे बाहर आ रहे हो या कहीं से कट लगा हुआ हो और जला हुआ हो तो उपकरण को हटा लेना चाहिए, यानी कि उस उपकरण को उस एक्टिविटी में काम नहीं लेना चाहिए। मैनुअल लिफ्टिंग में इंस्पेक्टेड टूल्स का ही अपने को यूज करना है। थर्ड पॉइंट है PP such as safety gloves and safety shoes are to be used, यानी कि liftingactivity के दौरान इसेंशियल पीपीज जैसे हैंड ग्लव्स हो गया, हेलमेट, शूज, सेफ्टी आदि का उपयोग किया जाना चाहिए। फोर्थ पॉइंट है if the weight is too heavy for one person to lift then he has to seek the assistance. और यदि कोई मैनुअल लिफ्टिंग में किसी ऑब्जेक्ट या मटेरियल्स का लोड ज्यादा है और उसे एक आदमी कैरी नहीं कर सकता है तो अन्य व्यक्ति की भी हेल्प ले लेनी चाहिए उस टाइम पे। फिफ्थ पॉइंट है the pathway is not blocked by obstacles while carrying the load, यानी कि लोड उठाते समय जो पाथ है, जिस रास्ते का उपयोग करके मटेरियल्स को ट्रांसफर करना है वह बाधाओं से रहित और क्लियर होना चाहिए ताकि मैनुअल लिफ्टिंग के दौरान किसी तरह की बाधाओं का सामना करने से बचा जाए। और जो, जो मैनुअल एक्टिविटी में जो लोड को अपन ट्रांसफर कर रहे हैं वो आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफर हो जाए बिना किसी ऑब्स्टेकल्स के। सिक्स पॉइंट है modify the task by using hooks and crowbar, यानी हुक और क्रोबार का उपयोग करके लोड को स्थिर रखा जा सकता है। सेवन पॉइंट है mechanical equipment like crane shall be used, यानी कि हैवी लोड के लिए मैकेनिकल इक्विपमेंट जैसे क्रेन, ईओटी क्रेन आदि इक्विपमेंट का भी अपन को यूज करना चाहिए एज पर द लोड और लोड कैपेसिटी के हिसाब से इन इक्विपमेंट्स का अपन यूज कर सकते हैं।
एट पॉइंट है मॉडिफाइड द ऑब्जेक्ट्स, यानी कि ऑब्जेक्ट को संशोधित करना, यानी ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई करना, लाइक किसी बास्केट का यूज करके अगर ऑब्जेक्ट की ग्रिपिंग को में मॉडिफाई करके एटसेट्रा एटसेट्रा। नाइन पॉइंट है change the way things are used, यानी कि चीज़ों के इस्तेमाल के तरीके में बदलाव कर सकते हैं, यानी कि जैसे मैनुअल हैंड ट्रॉली का यूज़ करके मटेरियल्स को उठाने के लिए दूसरों की हेल्प लेकर के, और अगर जो मटेरियल्स है या जो आर्टिकल्स है उसको ऊपर पहुंचाने के लिए पुली का इस्तेमाल करके भी अपन कर सकते हैं। मेन पॉइंट्स का यूज़ करके, इन मेन पॉइंट्स का फॉलोअप लेकर अपन एक liftingactivity के दौरान किसी भी कर्मचारी को एक्सीडेंट इंसिडेंट होने से और उस वर्क साइट को अपन सुरक्षित रख सकते हैं इन पॉइंट्स का फॉलोअप लेके। तो होपफुली साथियों इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी मिली होगी कि किस तरीके से इन पॉइंट्स का अपन फॉलोअप करके एक साइट और एक वर्कर को सुरक्षित तरीके से liftingactivity के दौरान सुरक्षित रख सकते हैं। manual liftingactivity और जो liftingactivity है, जो लोड को कैरी कर रहे हैं उसके दौरान अपन एक वर्कर और साइट को सुरक्षित रख सकते हैं। तो साथियों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए थैंक्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।